Hello student, agrizone के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। आज अपने ये वीडियो लेके आए हैं उन स्टूडेंट के लिए जिनका सिलेक्शन है वो गवर्नमेंट सीट पे या फिर गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में नहीं हुआ है, या फिर जो जेट क्वालिफाई या सीयूटी agriculture से क्वालिफाई नहीं कर पाए, तो वो स्टूडेंट अब आगे उनके लिए फ्यूचर में क्या ऑप्शन है और उन्हें किस वे में क्या मिलेगा, उन सब पे अपने चर्चा करते हैं। तो जेट की अपने तीनों लिस्ट है वो आ चुकी है और आपको पता चल गया होगा कि सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ। सीयूटी का भी आपको लगभग आपके नंबर के अनुसार आपको पता है कि सिलेक्शन होने वाला है या नहीं होने वाला। तो इन सब की आपको जानकारी है, फिर भी आप अभी भी कुछ स्टूडेंट इस भ्रम में है कि हो सकता है सिलेक्शन हो जाए। ऐसा चमत्कार है वो बिना नंबर के पॉसिबल नहीं। और कुछ स्टूडेंट अलग अलग वे में जाना चाहते हैं, कोई ड्रॉप करना चाहता है तो कोई प्राइवेट सेक्टर में या प्राइवेट बीएससी करना चाहता है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी से, प्राइवेट कॉलेज से, बहुत सारे ऑप्शन है, या फिर स्ट्रीम छोड़ जा रहा है, या फिर री एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं। तो उन्हीं के लिए अपने ये वीडियो लेके आए हैं और वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो जो स्टूडेंट अभी ट्वेल्थ पास आउट हुए हैं उनके ये सबसे बड़ी समस्या है, क्योंकि नॉलेज है वो इस लाइन का है नहीं ज़्यादातर, क्योंकि agriculture का सेक्टर का टीचर ही या फिर जो आप क्वालिफाइड व्यक्ति होगा वो ही आपको इसमें गाइड कर सकता है, क्योंकि एक सेपरेट सिस्टम ही है इसका। और सेपरेट सिस्टम होने के नुकसान भी है, जानकारी है वो पर्याप्त और स्टिक नहीं मिल पाती अपने को। तो उनके लिए आज एक अपने agrizone की तरफ से एक वीडियो लेके आए हैं जिससे सभी स्टूडेंट है वो अपना समय न गंवाएं और समय रहते हुए सही रास्ते पे चलें। तो अभी आपने पेपर दिया है और सिलेक्ट नहीं हो पाए हो, तो उसके बाद आपके पास ऑप्शन फर्स्ट आता है कि agriculture ड्रॉप कर दो। अब agriculture यदि आप ड्रॉप करते हो तो आपका agriculture से आगे में दूर दूर तक नाता तो टूट ही जाएगा। इसके अलावा यदि आप agriculture ड्रॉप करोगे तो आपके पास ऑप्शन रहता है, मेजर सब्जेक्ट रहेगा आपका आर्ट, क्योंकि मैथ वाले agriculture में घुस सकते हैं, बायो वाले घुस सकते हैं, लेकिन अपने मैथ वाले स्ट्रीम में नहीं जा सकते, या फिर अपने नीट है इस सेक्टर में अपने नहीं जा सकते, अपना सेक्टर सीमित है, तो मेजर सब्जेक्ट रह जाता आपका आर्ट। इसमें आपको या तो डिप्लोमा कर लिया, जैसे अभी B S T C D L का चलता है, या फिर आप बीए कर सकते हो।
वीडियो देखा होगा प्लान बी ए, तो वो आपके पास फर्स्ट ऑप्शन रहता है। इसके बाद आप बायो से बीएससी या बॉटनी जूलॉजी से कर सकते हो, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। यदि डॉक्टर सेक्टर में देखा जाए, अपने मेडिकल सेक्टर में, तो आप जीएनएम या एएनएम, ये दो ऑप्शन आपके पास रहते हैं, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। और agriculture यदि आपने ट्वेल्थ में पढ़ा है तो आर्ट लाइन में आपको थोड़ी कठिनाई आएगी। एक बार ढलने में यही समय होता है आपका आगे बढ़ने का और रुक जाने का। जो आपने इलेवन ट्वेल्थ agriculture पढ़ी है तो आपको हिस्ट्री, जियोग्राफी, कल्चर पढ़ने में प्रॉब्लम आएगी और 80% स्टूडेंट इन प्रॉब्लम की वजह से पढ़ाई ही छोड़ जाते हैं या फिर एजुकेशन लाइन ही छोड़ जाते हैं। तो ये दिक्कत ना हो, इसलिए हर संभव प्रयास करें कि agriculture लाइन न छोड़े, इसमें बने रहें। दूसरा ऑप्शन आता है कि जी प्राइवेट से बीएससी कर लेते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है? फ़र्क पड़ता है। फ़र्क फर्स्ट पड़ेगा आपका सबसे बड़ा नॉलेज का, कि आपको agriculture में कितना ज्ञान दिया जाता है। प्राइवेट सेक्टर में सबसे बड़ी दिक्कत आ रही है प्रोफेसर की, कि आपको लेक्चरर है वो प्रोवाइड नहीं हो रहे, प्रैक्टिकल पूरे तरीके से नहीं हो रहे। अभी कुछ यूनिवर्सिटियों के पीछे लिस्ट आई जिसमें प्राइवेट यूनिवर्सिटियों की भरमार थी कि वो डिफ़ॉल्ट घोषित हो गई है। उनमें गवर्नमेंट भी शामिल थी, लेकिन गवर्नमेंट में इतना बड़ा इशू नहीं था, कोई एजुकेशन सिस्टम से लेके उनका कोई मैनेजमेंट इशू था। लेकिन प्राइवेट यूनिवर्सिटियों में हम इतने साल से इस सेक्टर में बने हुए हैं तो देख रहे हैं कि बच्चों को नॉलेज प्लस क्लास में बहुत सारी प्रॉब्लम आती है। फिर ये बच्चे क्या कहते हैं जी, agriculture बुरा सब्जेक्ट है, क्योंकि इस सब्जेक्ट में आप प्राइवेट सेक्टर में जाना चाहो तो आपको नॉलेज की ज़रूरत होगी और प्राइवेट सेक्टर में आपको बहुत सारी इसमें वैकेंसीज है वो मिल जाती है। जैसे पेस्टिसाइड की कंपनियां हैं या सीड की है, इनमें आपको अच्छी वैकेंसी मिल जाती है। आप यदि अच्छी मेहनत करते हो तो एक अच्छे लेवल पे पहुंच के अपना फ्यूचर अब सिक्योर कर सकते हो। गवर्नमेंट सेक्टर में जाओगे तो भी नॉलेज की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि पढ़ना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा तो आपको नॉलेज होना ज़रूरी है, नहीं तो सिस्टम ऐसा लगेगा जैसा हमें ऐसा कुछ पढ़ाया ही नहीं गया और अब कोई agriculture नहीं हुआ गया। दूसरी प्रॉब्लम आती है एक्रीडेशन।
एक्रीडेशन मतलब आईसीआर से अफलाइटेड न होना। जो यूनिवर्सिटी प्राइवेट यूनिवर्सिटियाँ हैं, अभी बहुत सारी वैकेंसीज के अंदर उनको बाहर कर दिया गया है कि जो इन प्राइवेट यूनिवर्सिटियों से बीएससी किया है या एमएससी किया है या पीएचडी की है या कोई अदर आपने कोर्सेज किया है। agriculture सेक्टर में ये चीज़ ज़्यादा मायने रखती है। अदर में इतना अपने को देखने को इशू नहीं मिलेगा, लेकिन agriculture में ये थोड़ा अलग सिस्टम है। तो यहाँ पे एक बार अभी तीन चार साल पहले जोधपुर यूनिवर्सिटी ने भी एक लेटर जारी किया था, उसमें बताया था कि जो एमएससी प्राइवेट यूनिवर्सिटी से कर रखे आ रही है उन्हें पीएचडी में एडमिशन मत दो। तो ऐसी दिक्कत आगे भी आपको मिलेगी जॉब में भी। तो प्राइवेट यूनिवर्सिटी से बीएससी करते हो तो उसके बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए कि क्या वो यूनिवर्सिटी आपके लिए सही है, क्या वो यूनिवर्सिटी कोई गलत कार्यों में तो लिप्त नहीं है, जैसे फर्जी डिग्रियां बनाना आजकल के टाइम में बहुत सारे ये पकड़े जा रहे हैं, या फिर आपको कोई गलत तरीके से तो डिग्री नहीं करवाई जा रही। इन सब की जानकारी आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। संभवता हो तो आप ऑप्शन ये रखें ही ना। प्राइवेट कॉलेज में भी एक्रीडेशन की प्रॉब्लम नहीं आती, कोई गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से अफिलिएटेड है, जैसे राजस्थान में अपने जो बीकानेर यूनिवर्सिटी है स्वामी केशवानंद, इससे अफिलिएटेड कॉलेज है जो प्राइवेट के काफ़ी है। गंगानगर हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट में काफ़ी दे रखे हैं इन्होंने, अभी तो बीकानेर में भी दे दिया है। तो वहाँ पे आपको प्रॉब्लम आती है नॉलेज की। तो जहाँ पे आपको लगे कि इस कॉलेज में पूरे agriculture सिस्टमिक तरीके से क्लास चल रही है, आपको प्रोफेसर प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं, प्रैक्टिकल पूरे तरीके से सही हो रहे हैं, तो ही एडमिशन लें, अन्यथा आप ऑप्शन रखेंगे। क्योंकि जब आप बीएससी करके निकलोगे उस दिन गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी या सेंट्रल यूनिवर्सिटी या गवर्नमेंट जो कॉलेज है, जो रैंकिंग के कॉलेज है अच्छे, उनसे किया हुआ बीएससी बच्चा निकलेगा और आप निकलोगे तो आप में और उसमें दिन रात का फर्क मिलेगा। वो आपसे हमेशा दस कदम आगे होगा, क्योंकि वहाँ पे आपको ऐसा नहीं मिलेगा कि कोई थोड़ा फर्जी तरीका हो गया पास करवाने का, या ऐसा सिस्टम आपको जीरो मिलेगा। तो ये ऑप्शन आपके लिए थोड़ा मैं ये कहूँगा कि तीस एक परसेंट सही है, ज़्यादा बेस्ट मैं इसको नहीं कह सकता, ज़्यादा बोलूँगा तो विवाद हो जाएगा। आगे ऑप्शन आता है आपके पास बीएससी बायो से। ये आपके पास एक इकलौता सिस्टम है जहाँ से आप एक टीचिंग लाइन में जा सकते हो या बीएससी बायो से करके आप बायोलॉजी सब्जेक्ट है वो चूज कर सकते हो agriculture से। बीएससी बायो के से करने के बाद आपके पास या तो आप बीएड कर लेते हो और बीएड कर लेते हो, उसके बाद टीचिंग लाइन, एमएससी बीएड कर ली टीचिंग लाइन। इसके अलावा कुछ एफसी में इससे रिलेटेड पोस्टें आती है, ज़रूर आती है।
तो ये आपके पास सीमित है। तीन साल का कोर्स है जी, agriculture बीएससी चार साल का जी, वो प्रोफेशनल है, उसमें टाइम लगेगा। और इन तीन साल में आप फ्री हो जाओगे, लेकिन इसमें दंगल है वो थोड़ा लंबा चलने वाला है। ऐसा नहीं है कि बीएससी agriculture की उसके बाद में या अपने बीएससी जैसे बैचलर डिग्री कंप्लीट हुई उसके बाद में अपने हाँ जॉब है वो अपने को मिल जाएगी, ऐसा इसमें कम चांस है, क्योंकि या तो आपको बीएड करनी पड़ेगी और एमएससी करनी पड़ेगी। और बीएससी से यदि आप एफसीए का एग्ज़ाम है उसमें आप टेक्निकल पोस्ट पे दे सकते हो, उसमें भी आपको एफसीए के अंतर्गत भी आपको एक वीडियो ज़रूर मिल जाएगी, उसमें सारा आपको इसके बारे में बताया जाएगा। तो इसमें अपने पास एक सीमित साधन है। नेक्स्ट फाइनल अपना जो ग्रीन कार्ड है, re exam of JET. Re exam JET आपके लिए मैं कहूँगा यदि आप सिलेक्टेड नहीं हुए हो, देखो दो महीने तीन महीने में आप तैयारी करके सिलेक्ट सिलेक्शन है वो बहुत कम चांस है, क्योंकि आपके भी साथी जो पिछले एक साल से पूरी तैयारी करके पेपर दिए वो आपसे हमेशा आगे रहेंगे। तो वहाँ पे तो आपका बहुत कम चांस था, एक प्रकार का ऐसा कह सकते जुआ है, जीते तो ठीक हारे तो ठीक, फ्री ऑफ कॉस्ट वाला, क्योंकि वो टाइम आपका फ्री था, एग्जाम देने के बाद फ्री हो तो एक क्रैश कोर्स में हो सकता है आपका सिलेक्शन हो जाए, अच्छा पेपर सेट हो जाए, आपका पेपर बढ़िया सेट बैठ जाए, क्वेश्चन है वो आपके लिए सुटेबल हो तो एग्जाम में आपका सिलेक्शन हो जाए, अन्यथा आपका दो महीने में सिलेक्शन है वो थोड़ा मुश्किल है। ऐसे नहीं कह सकते कि होता ही नहीं है, होता है सिलेक्शन, लेकिन थोड़ा मुश्किल है। तो री एग्जाम आपके लिए 80 टू 90 परसेंट बेस्ट ऑप्शन रहेगा, क्योंकि इन सब प्रोसेस से अपने को गुजरना नहीं पड़ेगा। न प्राइवेट बीएससी, न आपको agriculture ड्रॉप करनी, न बायो से बीएससी करनी, अपने बने रह गए agriculture के सेक्टर में। और agriculture के सेक्टर में बने रहे हो तो आपको अब सितंबर आगे एग्जाम होगा आपका मई या जून तक, तो लगभग आपके पास आठ से नौ महीने अभी तक बचे हुए हैं। वो एक सुविचार आपने सुना होगा कि जागो तब ही सवेरा। अभी वक्त है, agriculture सेक्टर में बना रहना है तो अपनी तैयारी है वो शुरू कर दीजिए। आप एक साल तैयारी करोगे तो अच्छी यूनिवर्सिटी, में आप सिलेक्ट हो जाओगे। तो आपको इसमें बहुत ज़्यादा फायदे भी हैं। और इसके अलावा आपके पास ऑप्शन है दो, जेट और सीयूटी। जेट का आपको सभी को पता है कि जेट है वो अपना स्टेट का एग्जाम है राजस्थान का, और सीयूटी है वो ऑल इंडिया है, ऑल इंडिया एग्जाम है। और हालांकि ऐसा है कि जेट में थोड़ा सिलेबस है वो सीयूटी से थोड़ा सा लेंथी है, लेकिन लगभग एक जैसा ही है। जेट में थोड़ा एक्स्ट्रा ही है, कम कुछ नहीं है। और सीयूटी को तो अब पूरा पैटर्न ही वो चेंज कर दिया है। जैसा अपना आईसीआर बीएचयू होता था उसे अब सेंट्रल यूनिवर्सिटी एग्जाम होता था अलग से, उन सबको अब कट करके एक ही दे दिया CUET, central university entrance test. अब इनको करवा रहे हैं अपने नेशनल टेस्टिंग एजेंसी करवा रही है, तो वही अपना नीट का पेपर करवाती है। तो अब की बार पेपर था तो वो थोड़ा अच्छे ठीक लेवल का था, ऐसा नहीं कह सकते कि थोड़ा ज़्यादा हाई लेवल था, ऐसा नहीं कह सकते। लेकिन आने वाले समय में मेरे को लगता है कि यही एजेंसी पेपर बनाती है तो आपके लिए टफ हो सकता है। और जेट है अपनी पांच यूनिवर्सिटीज, बीकानेर, जोधपुर, कोटा, जोबनेर और उदयपुर। इन पांच यूनिवर्सिटी के गवर्नमेंट कॉलेज, प्राइवेट कॉलेज और पांचों यूनिवर्सिटियां आपकी शामिल होती हैं। और इनमें आप आठ से नौ महीने बढ़िया तैयारी कर लेते हो, क्योंकि आपका बेस है वो अच्छा बना हुआ है। ऐसा नहीं है कि आपको आते ही पहले agriculture की परिभाषा लिखानी पड़ेगी कोचिंग में, ऐसा आपको नहीं याद करना। आप उस वे में चल रहे हो, नए वे में जाओगे आर्ट लाइन में या अदर लाइन में, तो आपको उस सब्जेक्ट की परिभाषा से शुरू करना होगा जहां से आपने आज से दो साल तीन साल पहले स्टार्ट किया था। और वो दो से तीन साल आपके जो मेहनत की हुई है वो यहाँ पे आप उसको काम में ले सकते हो। तो ये बेस्ट ऑप्शन रहेगा। तो जो स्टूडेंट अभी तक फ्री बैठे हैं, समझ में नहीं आ रहा क्या करें क्या नहीं, तो इन ऑप्शन में आपके पास ये रास्ते में ये, ये मोड़ मिलेंगे, ये मंजिल मिलेगी, और इस रास्ते में आपका क्लियर कट है, क्योंकि आप इसी रास्ते पे पिछले दो सालों से तीन सालों से चलते आ रहे हो, इस रास्ते से आप वाकिफ हो। तो इनमें आपको बेस्ट ऑप्शन मेरे हिसाब से आपका यही रहेगा कि आप री एग्जाम दो, निराश मत हो। ऐसा नहीं है कि एक बार आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, अरे दो महीने तीन महीने में कुछ नहीं है। अभी आपकी एज है सत्रह साल अठारह साल हाईएस्ट, एक साल तैयारी करते हो, डिग्री करोगे तेईस साल बाईस साल तेईस साल में आप डिग्री करके निकल जाओगे।
तो आपका ऐसा नहीं है कि हमारा टाइम ज़्यादा निकलता जा रहा है तो इस पे मत चलिए कि हमारा टाइम निकल जाएगा, एक साल ख़राब हो जाएगा। ये एक साल ख़राब नहीं होगा, आपको कुछ बेस्ट दे के जाएगा। क्योंकि ये जो आप तीन साल आगे के चार साल निकालोगे, इसी पे आपकी लाइफ है वो डिपेंड होने वाली है कि आपका जीवन है वो किस मोड़ की तरफ़ जाएगा। इन चार साल में यदि आप बेस्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हो जिनमें आपकी पकड़ है तो वहाँ पे आप सही रास्ते जा रहे हो। यदि दोबारा से रीस्टार्ट करते हो इनसे तो थोड़ा टफ है। तो आप ज़्यादा सोच विचार इस चीज़ पे न करके ज़्यादा लोगों का न सुने, इतने ज़्यादा सुनोगे तो आप ज़्यादा कंफ्यूज होगे। क्योंकि ज़्यादा कंफ्यूज करने वाले ऐसे मिलेंगे, कोई आईटीआई का मिलेगा तो वो आपको आईटीआई से बताएगा, कुछ गलत भी बताएँगे, भाई आईटीआई में ना जाइए। आपको बीए वाला मिलेगा तो ये भी कहेगा, भाई तीन साल बीए कर, साथ में कर, तैयारी, तेरा सिलेक्शन पक्का। गवर्नमेंट जॉब आपके हाथ में दे के जाने वाले भी आएँगे। आपको जीएनएम करके डायरेक्ट एमबीडी डॉक्टर लगाने वाले भी आएँगे। तो उसमें भी आप थोड़ा सोच विचार करना कि हमारा फ्यूचर इसमें क्या हो सकता है। और प्राइवेट में बीएससी वाले भी आएँगे, भाई प्राइवेट में बीएससी कर ले, एक साल ख़राब मत कर, इससे अच्छा तो इसके साथ एक साल तैयारी करना तो तेरा आगे गवर्नमेंट में सिलेक्शन हो जाएगा, कहीं दिक्कत नहीं आती, दिक्कत आएगी। आने वाले टाइम में ज़रूर आने वाली है दिक्कत, क्योंकि सिस्टम, एजुकेशन सिस्टम में थोड़ी सुधार की कोशिश चल रही है। ऐसा तो नहीं कह सकते कि पूर्णतः सुधार है वो एकदम हो जाएगा, सुधार की कोशिश चल रही है तो एक दिन इन सब फर्जीवाड़े का अंत ज़रूर आएगा और अंत आएगा उस दिन आप साथ में लपेटे में आ जाओगे, क्योंकि नॉलेज है नहीं, डिग्री आपकी दिक्कत आई तो आपको तो वैसे भी गए और चार साल का समय भी गया। तो उस समय को आप सदुपयोग कीजिए और सोचिए कि हमारी जिस समय पे लाइफ डिपेंड है उस समय को हमें कहाँ उपयोग करना है। यदि आपका फिर भी कोई क्वेश्चन रह गया हो तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हो, नहीं अपना जो एकेडमिक नंबर है बानवे सोलह ट्रिपल एट तीन सौ बयालीस, इस नंबर पे आप कांटेक्ट करके कोई भी जानकारी चाहते हो तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हर प्रकार की जानकारी है वो agrizone इंस्टीट्यूट आपको प्रोवाइड करवाएगा। यदि आप जेट की तैयारी करने के इच्छुक हैं तो अपने ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही बैच है वो शुरू हो चुके हैं, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम।
यदि आप ऑनलाइन के लिए डेमो क्लासेस देखना चाहते हो तो अपना एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर से agrizone classes डाउनलोड करके वहाँ से देख सकते हो। और ऑफलाइन क्लासेस में भी चल रहा है तो आप आके ज्वाइन कर सकते हो। और agrizone इंस्टीट्यूट आपके फ्यूचर के लिए आपको हमेशा सपोर्ट करता रहेगा और आपको कुछ बेटर देने की कोशिश करेगा। ऐसा नहीं है कि आप कुछ करो ही ना, agrizone ही agrizone करे तो ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। आपको बराबर मेहनत करने वाले होंगे तो सब कुछ मिलेगा। तो कमेंट करके बताना आपके यदि कोई क्वेश्चन है वो छूट गया है तो, और अपने साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। और जो न्यू स्टूडेंट आ रहे हैं और agriculture सेक्टर से हैं तो अपने चैनल पे डेली क्लासेज है वो भी चल रही है agriculture की, एनिमल हस्बेंड्री की, तो वो भी आप agriculturesupervisor की वो भी आप अटेंड कर सकते हो। तो आपको पढ़ने के लिए भी आपको मैटर है वो प्रोवाइड फ्री ऑफ कॉस्ट करवाया जा रहा है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि जो भी न्यू इन्फॉर्मेशन आती है या क्लासेज आती है तो आप, आपको नोटिफिकेशन है वो प्राप्त हो जाए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, बने रहिए agrizonebikaner के साथ।